नमस्कार दोस्तों, आपके अपने यूट्यूब चैनल राकेश बलौदा झुंझुनू पे स्वागत है। तो आज हम एनवीएस में जो रिक्वायरमेंट आई है उसके बारे में बात करेंगे। टोटल कितनी पोस्ट हैं और कौन कौन सी पोस्ट के लिए क्या क्वालिफिकेशन रखी गई है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सबसे पहले कि नवोदय विद्यालय समिति के द्वारा जो ये रिक्वायरमेंट डाली गई है, रिक्वायरमेंट में जो नोटिफिकेशन डेट है वो आपकी कब की है, तो वह आप, आपकी आठ छः दो हज़ार तेईस की। जो आपका सेशन होगा वो कौन सा है, दो हज़ार तेईस चौबीस का वो सेशन है। इसके लिए आपकी क्या है, रिक्वायरमेंट है। तो सबसे पहले अपन बात कर लेते हैं कि जिसमें एप्लीकेशन फॉर्म है वो कब से कब डाले जाएंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि application are invite from eligible candidate हैं, वो एप्लीकेशन फॉर्म डाल सकते हैं आपके दस छः तेईस से लेकर इक्कीस छः तेईस तक। सबसे महत्वपूर्ण डेट आपकी यही है। कोई भी आपकी जो ऑनलाइन फॉर्म की जो फीस है वो नहीं है, बिल्कुल निःशुल्क रूप में आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद अपन बात कर लेते हैं कि थोड़ा थोड़ा नोटिफिकेशन बड़ा है, मैं मेरे नोटिफिकेशन टेलीग्राम ग्रुप में डाल दूंगा, वहां पे आप इसको देख सकते हैं। आगे अपन बात कर लें कि पोस्ट डिटेल क्या है। तो पोस्ट ग्रेजुएशन जो टीचर है यानी कि पीजीटी की जो पोस्ट है वो आप पीजीटी की पोस्ट पूरी देख सकते हैं कि किस पोस्ट के लिए कितनी कितनी पोस्ट हैं और सब्जेक्ट क्या है आपका और टोटल उन सब्जेक्ट के लिए पोस्ट कितनी है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। नीचे भी यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो टीजीटी है, टीजीटी में भी कुल कितनी पोस्ट हैं और किन किन पोस्ट के लिए कितनी कितनी आपकी रिक्वायरमेंट रखी गई है। इसके बाद अपन बात कर लेते हैं यहाँ पे अपने लाइब्रेरियन की, किसकी लाइब्रेरियन की, लाइब्रेरियन में टोटल पोस्ट कितनी है आपकी, टोटल पोस्ट आपकी बत्तीस, टोटल पोस्ट आपकी बत्तीस रखी गई है। और इसके बाद अपन बात कर लेते हैं कि क्वालिफिकेशन की, कि लाइब्रेरियन के लिए कितनी क्वालिफिकेशन है और अन्य जो सब्जेक्ट है उनके लिए आप क्वालिफिकेशन है वो नोटिफिकेशन में देख सकते हैं। यहाँ पे आप थोड़ा सा स्क्रॉल करते हैं तो नीचे चलेंगे और स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पे जो लाइब्रेरियन का है उसके बारे में अपन देखेंगे कि लाइब्रेरियन के बारे में आपकी क्या क्वालिफिकेशन रखी गई है। यहाँ पे जो लाइब्रेरियन की क्वालिफिकेशन है वो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि लाइब्रेरियन की क्वालिफिकेशन आपके पास डिग्री होनी चाहिए, यूनिवर्सिटी संबंधित यानी कि कोई भी वैलिड यूनिवर्सिटी या इंस्टीट्यूट है उससे संबंधित आपके पास डिग्री। डिग्री का मतलब आप समझते होंगे, थोड़ा सा मैं डिटेल में आपको बता देता हूँ कि आपके पास क्या होना चाहिए, डीलिब, यानी कि आपके पास D Lib diploma in library science, B Lib, B Lib, इसके अलावा आपके पास एम लिब, एम लिब और आपके पास नेट और जीआरएफ है तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि यहाँ पे आप देख सकते हो कि थोड़ा सा महत्वपूर्ण पॉइंट है, यहाँ पे देख लेना कि जो आपके पास एक्सपीरियंस है तो भी अच्छी बात है, क्योंकि इसमें आपका कोई भी एग्जाम नहीं होगा। आपके जो क्वालिफिकेशन है, आपके पास जो डिग्री डिप्लोमा है उनके आधार पर आपको नंबर देके और आपका इंटरव्यू कंडक्ट कराया जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यदि आपके पास टीचर्स का भी जो सिमिलर कोई भी डिग्री डिप्लोमा है लाइब्रेरी से संबंधित, या आपके पास क्या है कि अच्छे रीजनल नॉलेज के बारे में जो आपका क्षेत्रीय नॉलेज है उसके बारे में आपको अच्छी नॉलेज होनी चाहिए। इसके साथ आपको नॉलेज यदि कंप्यूटर का कोई भी डिप्लोमा डिग्री है आपके पास तो भी है, और वर्किंग नॉलेज आपको होना चाहिए हिंदी और इंग्लिश का दोनों का। तो इसके बाद ये तो आपकी क्वालिफिकेशन रखी गई है। डीलिब वाला नीचे से नीचे इसके लिए क्या अप्लाई कर सकता है, और ऊपर से ऊपर यदि आपके पास नेट जीआरएफ है तो भी आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। अपन थोड़ा सा और स्क्रॉल करते हैं तो आपकी जो एज लिमिट है वो एज लिमिट यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एज आपकी पचास ईयर रखी गई है।
पचास ईयर रखी है। काउंट कहाँ से की जाएगी? तो एक जुलाई 2023 से आपकी काउंट की जाएगी। और जो पहले से लगे हुए हैं एनवीएस में, वो उनकी एज है वो बासठ वर्ष रखी गई है। इसके बाद अपन बात कर लेते हैं कि थोड़ा सा और कि जो आपका वेटेज क्या रहेगा, एजुकेशन क्वालिफिकेशन है उसका वेटेज क्या रहेगा, कि किस प्रकार से आपको मार्क्स दिए जाएंगे और उस मार्क्स के बाद आपका क्या है इंटरव्यू कंडक्ट कराया जाएगा जो टॉप में रहेंगे। तो इसमें थोड़ा सा अपन बात कर लेते हैं कि जो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये आपका किसके लिए है, ये आपका पीजीटी के लिए है। किसके लिए है? पीजीटी के लिए है। इसके बाद अपन थोड़ा सा स्क्रॉल करते हैं तो ये आपका कौन सा है? टीजीटी के लिए। ये आपका टीजीटी के लिए है। इसके बाद अपन और स्क्रॉल करते चलते हैं तो आर्ट टीचर्स के लिए यहाँ पे दिया गया है और म्यूजिक टीचर के लिए भी यहाँ पे है आपका। इसके बाद अपन बात कर लेते हैं कि जो फिजिकल एजुकेशन से संबंधित टीचर हैं उनके लिए है। अब अपन बात कर लेते हैं लाइब्रेरियन के लिए। किसके लिए? लाइब्रेरियन के। लाइब्रेरियन का आप यहाँ पे देख सकते हो कि लाइब्रेरियन से संबंधित दिया गया है, क्वालिफिकेशन आपकी क्या दी गई है और जो आपका मैक्सिमम वेटेज है वो आपका क्या रहेगा। तो यहाँ पे जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन से संबंधित आपको प्रत्येक सर्टिफिकेट और जो डिग्री है उनके आधार पर आपको नंबर दिए जाएंगे। चालीस मार्क्स इसके हैं, दस, पाँच, पाँच। यदि आपके पास जितने भी लाइब्रेरी से संबंधित डिग्री डिप्लोमा है, एक्सपीरियंस है, आप इस फॉर्म को अप्लाई करते समय सारे लगाएंगे क्योंकि आपका फॉर्म है वो निःशुल्क है। इसके साथ ही अपन बात कर लेते हैं और आगे की आपके, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करने के बाद आपका टोटल पिचहत्तर में से जितना आपको वेटेज रहेगा उसके आधार पर आपको इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। अब इसमें अपन बात कर लेते हैं कि इंटरव्यू कहाँ होंगे और कब होंगे। तो आपका पर महीने जो पेमेंट रहेगा वो रहेगा चालीस हज़ार छः सौ पच्चीस, क्योंकि आपका टीजीटी और म्यूजिक टीचर्स के लिस्ट में ही आपका जो लाइब्रेरियन है वो उसमें इंक्लूड होता है। अब अपन में इसमें निर्देश दिए गए हैं, आप इन निर्देश को थोड़ा सा पढ़ सकते हैं। इसके बाद अपन थोड़ा सा और स्क्रॉल करके ऊपर चलते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं टोटल पोस्ट मैंने आपको बता ही दिया है, इंटरव्यू कितने नंबर का होगा वो भी आपको यहाँ पे दिख रहा है। अब इसके बाद अपन बात कर लेते हैं कि जो लाइब्रेरियन के इंटरव्यू हैं, जो लाइब्रेरियन के इंटरव्यू है वो आपके कहाँ पे कंडक्ट कराए जाएंगे। तो यहाँ पे आप थोड़ा सा इसको देख सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो लाइब्रेरियन के आपके इंटरव्यू हैं जिनमें टॉप में आपके मार्क्स रहेंगे, यानी कि श्री जगन बहादुर ये प्रिंसिपल आपकी जेएनयू है, यहाँ पे देख लेना गोलाघाट असम में आपके इंटरव्यू हैं वो कराए जाएंगे। किन किन राज्यों के लिए आई है तो आपको ध्यान रखना है कि मिजोरम है, उधर मेघालय है या असम है, इन इन आंध्र प्रदेश है, इन राज्यों के लिए आपके आठ रीजनल राज्य हैं, इस आठ रीजनल राज्यों के लिए आपकी ये पोस्ट आई हैं। तो बाकी जो डिटेल है मैं आपकी कम्युनिटी बॉक्स में और इसके साथ साथ ही जो डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा ताकि आप वहाँ पे आप इसको देख सकते हैं। अन्य कोई भी सूचना आपको जानकारी लेनी हो तो आप मेरे से पूछ सकते हैं। तो इसको जग बहादुर ये प्रिंसिपल आपकी कोई स्कूल होगी या कोई भी जगह है जे एन वी में गोलाघाट में, इसमें आपको होंगे। यदि आपको कोई भी क्यूरी है तो आप इस नंबर पे कॉल करके पूछ भी सकते हैं। आपके इंटरव्यू कब से कब तक कंडक्ट कराए जाएंगे तो सत्ताईस है से लेकर उनतीस छः तक आपके होंगे। टाइमिंग आपका दस ए एम यानी कि सुबह से आपका टाइमिंग होगा। तो यहाँ पे आप जाके आप अपना इंटरव्यू कंडक्ट करा के, और ये जो संविदा पे वैकेंसी आई है, आपका जो कार्यकाल रहेगा वो एक वर्ष का रहेगा। कितना है? एक वर्ष का है। एक वर्ष के लिए भी आपको अच्छा पेमेंट दिया जाएगा। इसी प्रकार एनवीएस है वो सभी नवोदय स्कूल जो समिति है या संविदा के लिए भर्ती कराता है तो सभी रीजनल सेंटर के लिए नोटिफिकेशन जारी करता है। तो जल्दी यदि जयपुर का, पटना बिहार का और यदि आसपास के जो भी नोटिफिकेशन होंगे जारी होंगे तो आपके लिए ये ज़रूर वीडियो अपलोड कर दिया जाएगा। इससे संबंधित आपके जो इंटरव्यू में क्वेश्चन पूछे जाएंगे उन इंटरव्यू क्वेश्चन के लिए इस डिस्क्रिप्शन में हमारे एप्लीकेशन का लिंक मिल जाएगा। वहाँ पर मैंने बहुत सारी पीडीएफ डाली हैं, फ्री पीडीएफ भी हैं, डीएसएसबी से संबंधित पीडीएफ भी हैं और UGC NET, Rajasthan librarian, Bihar librarian से संबंधित सिलेबस का वीडियो भी अपलोड कर दिया है। तो वहाँ पर आप इस एप्लीकेशन में जाके देख सकते हैं। जय हिंद, जय भारत।